इस वीडियो में हम कुछ मिसलेनियस TCP टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। छोटे छोटे टॉपिक्स है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिए। हमने cumulative acknowledgement के बारे में बात किया था। cumulative acknowledgement में क्या होता है कि जितने भी पैकेट्स आए हों, वो जो नेक्स्ट जो सीक्वेंस नंबर एक्सपेक्टेड है उसका ऐक जाता है। ये चीज़ हमने कुछ गो बैक एन में भी देखा था। तो और जो ऐक डिलेइंग टाइमर था उसमें भी यही होता था कि एक पैकेट आ गया, उसका ऐक हम भेजते नहीं थे, और एक पैकेट आने के बाद दोनों का मिला के हम ऐक भेजते थे। कोई अगर गैप भी रह जाता था तो हमेशा उसी का ही ऐक भेजा जाया करता था। और जब वो पैकेट रीट्रांसमिट होके पहुँचता था, उसके बाद पूरा कंटिन्यूस होने के बाद जो एंड में जो सीक्वेंस नंबर है उसका जो अगला सीक्वेंस नंबर है जब तक आ गया, जो भी नेक्स्ट है उसका ऐक जाता था। तो वो cumulative है, पूरा कलेक्ट करने के बाद जो होता था उसी को भेजते थे। लेकिन जो नए इंप्लीमेंटेशंस हैं TCP के, उसमें selective acknowledgement भी है। वो थोड़ा सा selective रिपीट जैसा काम करता है, मतलब cumulative तो आते ही हैं, लेकिन उनके साथ साथ selective acknowledgement भी आते हैं। लेकिन उसका डेटा रखने के लिए TCP हेडर में जगह नहीं है, क्योंकि हमको पता है कि TCP हेडर में जो जो चीजें हैं उसमें हम बस एक एक्नॉलेजमेंट नंबर भर सकते हैं। तो ये selective ACK के लिए जो डेटा है कि मान लो तुमने आउट ऑफ ऑर्डर कोई पैकेट भेज दिया या डुप्लीकेट पैकेट भेज दिया, तो ये सबका जो फीडबैक है ये रिसीवर सेंडर को भेज सकता है, लेकिन वो सब डेटा वो ऑप्शंस में भरता है। बस इतना जानना जरूरी है इस टॉपिक पे। ये नेक्स्ट टॉपिक है सिली विंडो सिंड्रोम। ये क्या होता है कि अगर सेंडर के पास बहुत ज्यादा डेटा है नहीं, तो वो क्या करेगा, एक एक बाइट भरेगा एक एक पैकेट पे। एक बाइट डेटा आ गया मान लो एप्लीकेशन लेयर से, तो वो उसको एक सेगमेंट में भर के भेज देगा, तो वो बहुत इनएफिशिएंट होता है। हमने एक प्रॉब्लम में यूटिलाइजेशन निकाला था, तो इसमें क्या हो सकता है कि एक बाइट डेटा गया है एक TCP सेगमेंट में और फिर उसमें हेडर है 20 बाइट्स का, तो वो कितना इनएफिशिएंट है। 21 बाइट का सेगमेंट है जिसमें कि 20 बाइट्स तो खाली हेडर में चले गए, डेटा एक बाइट का है। चलो सेंडर के साइड में ये एक सिली चीज हो सकता है, रिसीवर के साइड में भी वही हो सकता है कि मान लो उसका पूरा बफर भर गया और वो एक एक बाइट एप्लीकेशन लेयर उसका रीड कर रहा है, तो वो क्या करेगा, जो रिसीविंग विंडो का जो, जो एडवर्टाइजमेंट भेजने वाला है वो बोलेगा चलो मेरा अभी रिसीविंग विंडो का साइज 1 है, बस एक ही बाइट मेरा एप्लीकेशन लेयर ने रीड किया है, बस तुम मुझे एक ही बाइट भेजो। तो सेंडर जो क्या करेगा, एक पैकेट भेजेगा, उसमें एक ही बाइट का डेटा होगा, क्योंकि रिसीवर तो बोल रहा है कि मेरे पास एक ही बाइट का जगह खाली है।
तो वो भी सिली सा चीज हो गया रिसीवर के साइड से। तो इसको सॉल्व करने के लिए कुछ कुछ तरीके हैं। एक तो हो गया नैगल्स एल्गोरिथम, उसमें यह बोलते हैं कि चलो शुरू में अगर एक भी बाइट है उसको भेज दो सेंडर के साइड से, लेकिन उसका एक्नॉलेजमेंट नहीं आने तक कुछ मत भेजो, या फिर अगर तुम्हारे पास one M S S, one maximum segment size का डेटा तुम्हारे पास बनता नहीं है, तुम्हारे सेंडिंग विंडो में भरता नहीं है, तब तक कुछ मत भेजना। मतलब एक बाइट हो, दो बाइट हो, जो भी हो, शुरू में डेटा भेज दो, लेकिन उसके बाद दो कंडीशंस हैं और होके कि अगर वो पहले का एक्नॉलेजमेंट आ गया तो फिर जितना है उतना भेज दो, जितना भी है उतना भेज दो, नहीं तो उसका अगर ऐक अब तक आया नहीं है लेकिन तुम्हारे पास वन एम एस एस का डेटा बन गया है, फिर भी तुम उसको भेज सकते हो, ठीक है, और ये करते रहो। ठीक है, रिसीवर के साइड में क्या हो सकता है कि मान लो तुम्हारे पास डेटा आ गया, तुम्हारा बफर फुल हो गया और तुमने बस एक बाइट डेटा तुमने रीड किया। क्लार्क्स एल्गोरिथम में यह बोलता है कि एक्नॉलेजमेंट तुम भेजो सेंडर को, लेकिन उसमें रिसीविंग विंडो के साइज को जीरो करके भेजो, ताकि वो एक एक बाइट करके तुमको ना भेजे पैकेट। और वो कब तक जीरो करके भेजेगा एक्नॉलेजमेंट? जब तक कि तुम्हारे पास वन एमएसएस का जगह बफर में खाली नहीं हो जाता, या फिर तुम्हारा बफर आधा खाली नहीं हो जाता। कोई भी एक कंडीशन, अगर तुम्हारे पास वन एमएसएस का जगह खाली हो गया तो एक्नॉलेजमेंट भेजो, उसमें बोलो कि देखो मेरे पास वन एमएसएस का जगह खाली है रिसीविंग विंडो में, तो सेंडर फिर अच्छे से भेजेगा डेटा, एक एक बाइट करके नहीं भेजेगा। या फिर तुम्हारा बफर अभी आधा खाली है तो उसको बोलो कि देखो ये, ये जो इतना जगह खाली है भेजो, ठीक है, और तब तक जीरो करके रिसीविंग विंडो का तुम एक्नॉलेजमेंट में भर के भेजोगे, ताकि सेंडर कुछ ना भेज के बैठे रहे कुछ टाइम तक। इसका एक प्रॉब्लम यह है कि तुम बहुत सारे एक्नॉलेजमेंट भेज रहे हो और उसमें जीरो है आर डब्ल्यू एन डी, तो वो उसका भी तो ट्रैफिक बन रहा है। तो हमने ये भी देखा है कि हम डिलेड एक्नॉलेजमेंट भेज सकते हैं कि एक्नॉलेजमेंट मत भेजो तो आर डब्ल्यू एन डी भी भेजोगे नहीं जब तक कि तुम्हारे रिसीविंग साइड में जो बफर है थोड़ा सा खाली हो, मतलब जो एप्लीकेशन लेयर है वो कुछ कुछ पढ़ ले ऊपर से, उसके बाद तुम एक साथ एक ऐक भेजो उसमें कि रिसीविंग विंडो का साइज थोड़ा सा बड़ा होगा, ताकि सेंडर में जो पैकेट भेजो उसमें डेटा हो, ऐसा नहीं कि एक एक बाइट दो दो बाइट वो भेज रहा है। लेकिन ज्यादा डिले भी नहीं कर सकते, फिर सेंडर सोचेगा कि यार मेरा जो पैकेट है कहीं ड्रॉप तो नहीं हो गया, तो वो रीट्रांसमिट कर देगा फालतू में, तो वो भी नहीं होना चाहिए। तो डिलेड, अ, जो एक्स है उसका जो मैक्सिमम टाइम वो हमने देखा था वो 500 मिली सेकेंड है, उससे ज़्यादा हम डिले नहीं करते। चलो थोड़ा सा रीट्रांसमिशन टाइमर के बारे में बात करते हैं। ये हमने एक अलग वीडियो में बहुत बार इसके बारे में हमने बात किया है।
कि कोई भी पैकेट अगर भेजा जाता है तो एक टाइमर शुरू किया जाता है सेंडर के साइड पे, जब तक कोई फ्रेश एक्नॉलेजमेंट नहीं पहुँचता उसके पास, वो टाइमर चलता रहता है। और वो टाइमर जब रन आउट कर जाता है तो फिर हम पैकेट्स को रीट्रांसमिट करते हैं। उसका जो वैल्यू है वो आरटीटी पे डिपेंड करता है, जो राउंड ट्रिप टाइम है उसके ऊपर डिपेंड करता है। आरटीटी मेजर करना एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है जो जिसके बारे में हम अभी बात नहीं करेंगे। तो ये हो गया रीट्रांसमिशन टाइमर। persistence timer क्या है कि मान लो आ, एक टाइम पे रिसीविंग साइड का जो रिसीविंग विंडो है उसका विंडो जीरो हो गया, मतलब अभी नया डेटा रिसीव नहीं कर सकता, तो सेंडर को वो मिलना चाहिए, वो एक्नॉलेजमेंट में आ जाएगा, R W N D zero हो गया तो सेंडर भी कुछ भेजेगा नहीं, लेकिन कब तक वेट करेगा? चलो मान लो रिसीवर ने कुछ डेटा पढ़ लिया, एप्लीकेशन लेयर से उसने पढ़ लिया, फिर उसका रिसीविंग विंडो का साइज थोड़ा सा बढ़ा, तो वो और एक ऐक भेज सकता है। हमने एक एग्जांपल में देखा था कि वो जब एक ऐक भेजा, रिसीविंग विंडो जीरो करके भेजा था, कुछ टाइम के बाद वो और एक ऐक भेज सकता है सेम एक्नॉलेजमेंट नंबर के साथ, बोलेगा चलो अभी आर डब्ल्यू एन डी मान लो 500 हो गया, तो सेंडर अभी डेटा भेज सकता है। लेकिन अगर वो एक्नॉलेजमेंट जिसमें कि वो आर डब्ल्यू एन डी को 500 करके भेजा है, लेकिन अगर वो ड्रॉप हो गया तो रिसीवर को लगेगा मैंने तो बता दिया, मेरे पास जगह बन गया, अभी भेजो, लेकिन सेंडर के पास वो एक्नॉलेजमेंट कभी पहुँचा ही नहीं, ये प्रॉब्लम, फिर वो डेडलॉक हो सकता है। तो क्या होगा, इसके लिए एक persistence timer यूज होता है सेंडर के साइड पे। कभी भी अगर एक ऐक आए जिसमें कि R W N D zero हो, तो वो ये टाइमर शुरू करता है, ठीक है। इसका इनिशियल वैल्यू ये रीट्रांसमिशन टाइमर के वैल्यू के समान होता है, मतलब आर टी टी का जो टाइम है उतना होता है। वो टाइमर जब रन आउट होता है और तब तक अगर रिसीवर के साइड से कोई ऐक आया नहीं जिसमें कि R W N D greater than zero मतलब बढ़ा के दिया है, तो ये प्रोब पैकेट भेजता है एक बाइट का, ठीक है, कुछ भी डेटा भर के एक बाइट का भेजता है कि अच्छा क्या चल रहा है देखने के लिए। तो रिसीवर का अगर जो आर डब्ल्यू एन डी उसने भेजा था अगर वो ड्रॉप हुआ हो या कुछ भी हुआ हो तो फिर से भेज देगा ऐक, बोलेगा कि नहीं नहीं अभी मेरा R W N D zero है, या फिर मेरा आर डब्ल्यू एन डी का डेट साइज जो है ये इतना है, तो कुछ भी बताएगा वो, ऐसे चुप नहीं बैठेगा रिसीवर, ठीक है। तो वो भेजता रहेगा, ठीक है, जब तक कि उसके पास आर डब्ल्यू एन डी कोई एक पॉजिटिव वैल्यू आया नहीं है, तो वो persistence timer बीच बीच में ये प्रोब पैकेट्स भेजता रहेगा रिसीवर को। और इसने एक प्रोब पैकेट भेजा और मान लो, और जो प्रोब पैकेट जाके पहुँचा रिसीवर के पास और उसने कुछ रिप्लाई नहीं किया, तो ये कब तक करता रहेगा? नेक्स्ट टाइम जो persistence timer का जो वैल्यू है वो डबल कर दिया जाएगा। फिर वो टाइम आउट होने के बाद फिर से सेंडर एक प्रोब पैकेट भेजेगा, कोई रिप्लाई नहीं आया, उसको दुगना फिर से करे, करते करते वो जाएगा 60 सेकेंड्स तक। जो जो टाइमर का जो वैल्यू है वो मैक्सिमम 60 सेकेंड तक जाएगा, उसके बाद वो बढ़ता नहीं है। तो हर एक मिनट एक प्रोब पैकेट जाएगा जब तक कि रिसीवर से R W N D positive एक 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 वैल्यू बन के नहीं आता। ठीक है कि चलो 500 हो गया, अब भेजना शुरू करो। तो इसका जो बेसिक आइडिया है persistence timer का कि देखो R W N D zero हो सकता है, लेकिन तुमको प्रोब भेजते रहना है पूछने के लिए रिसीवर को कि भाई तुम्हारा जो विंडो साइज है वो अगर पॉजिटिव है तो मुझे बोलो, ठीक है, क्योंकि तुमने अगर बोला है और एक बार और वो ड्रॉप हो गया है तो हम दोनों को नहीं पता, तुमको लग रहा है कि वो मेरे पास पहुँच गया है और मैं तुमको डेटा भेज नहीं रहा क्योंकि मेरे पास डेटा भेजने को है नहीं। तुम्हारा जो R W N D zero होके आया था वो कभी पॉजिटिव होके मेरे पास पहुँचा ही नहीं है अब तक, तो मुझे लग रहा है कि तुम्हारे पास जगह नहीं है, तुम्हें लग रहा है कि मेरे पास डेटा भेजने को नहीं है, तो इसीलिए मैं प्रोब करता रहूँगा। उसके लिए persistence timer यूज होता है, बस उतना जानना जरूरी है, ज्यादा डिटेल जानने की जरूरत नहीं है। दूसरा हो गया, तीसरा हो गया keep-alive timer. तो मान लो सर्वर और क्लाइंट के बीच में कनेक्शन है और क्लाइंट बहुत टाइम से कुछ कम्युनिकेट किया नहीं है सर्वर के साथ, तो सर्वर कितने टाइम से वो कनेक्शन को बचा के रखेगा, कितने टाइम से वो कनेक्शन को बचा के, क्योंकि उसके रिसोर्सेज खत्म हो रहे हैं, एक बफर उसने एलोकेट किया है, कुछ भी मतलब उसने एलोकेट किया होगा ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, वो सब बेकार में पड़ा हुआ है, काम में नहीं आ रहा क्योंकि क्लाइंट कुछ कम्युनिकेट कर नहीं रहा। तो वो दो घंटे तक वेट करेगा, उसके बाद हर 75 सेकेंड्स वो प्रोब भेजेगा क्लाइंट को कि कुछ है, कुछ भेजोगे, और वो 10 प्रोब्स ऐसे भेजेगा। 10 प्रोब्स तक अगर क्लाइंट ने कुछ रिप्लाई नहीं किया, मतलब क्लाइंट मर गया है, वो प्रोसेस में भी किल्ड हो गया, कुछ भी हो सकता है, या वो क्लाइंट उस आईपी पे है नहीं, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद वो कनेक्शन को किल कर देगा सर्वर कि नहीं अभी ये बचा के रखने का कोई फायदा नहीं है। लास्ट वाला जो हो गया वो हो गया TIME WAIT timer, ये हमको पता है। आ, जब एक जो फिन पैकेट आता है सर्वर के साइड से, मान लो जो फाइनल फिन पैकेट है वो आने के बाद क्लाइंट क्या करता है, एक फाइनल लास्ट ऐक भेजता है। वो भेजने के बाद वो TIME WAIT स्टेट में चले जाता है। क्यों? क्योंकि कोई गारंटी नहीं है कि ये ऐक जाके पहुंचेगा सर्वर के पास। ठीक है, अगर पहुँचता है तो सर्वर अपना क्लोज करेगा, क्लाइंट भी अपना क्लोज कर देगा। लेकिन अगर वो पहुँचता नहीं है तो सर्वर को लगेगा कि उसका जो फाइनल फिन पैकेट है कहीं ये वो तो गुम तो नहीं हो गया, तो क्लाइंट को वेट करना चाहिए, वो लास्ट ऐक भेजने के बाद थोड़ा सा वेट करना चाहिए कि अगर ये ऐक जाके ना पहुँचे तो सर्वर फिर से अपना जो फिन पैकेट है वो भेजेगा और तब तक इसको जिंदा रहना है। ठीक है, बस बस ये कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स थे, बस जल्दी से मैंने बता दिया। Thank you.